नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की ओप्टिबेक्स टियर आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ओप्टिबेक्स टियर आई ज्रॉप को आँखों में कैसे डालना चाहिए और ओप्टिबेक्स टियर आई ज्रॉप की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। या आखों में कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉप्टिबेक्स टियर आई ज्रॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं। क्योंकि Optibex Tear Eye Drop आखों में जलन और खुजरी होने से बचाव करती है और आखों में नमी को बनाए रखती है। Optibex Tear Eye Drop में artificial आसु होते हैं जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में infection को होने से रोकते हैं। आखों की लेसिक सर्जरी या कैटरैक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सुखापन और infection को रोकने के लिए Optibex Tear Eye Drop को डालने की सला दे सकते हैं। आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ओप्टिबेक्स टियर आई जॉप की वज़ा से अभी तक कोई सीरियस साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन ओप्टिबेक्स टियर आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। करेंगे कि ओप्टिबेक्स टियर आई जॉप को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर ओप्टिबेक्स टियर आई जॉप को दिन में तीन से लेकर चार बार आखों में डालने की सलाह देते हैं। लेकिन Optibex Tear Eye Drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको Optibex Tear Eye Drop को आखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि Optibex Tear Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Optibex Tear Eye Drop को आखों में डालने के बाद Optibex Tear Eye Drop के धक्कन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। और Optibex Tear Eye Drop की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए। क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में इन्फेक्शन हो सकता है। Optibex Tear Eye Drop प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Optibex Tear Eye Drop का उप्योग करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Optibex Tear Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Optibex Tear Eye Drop से संबंधित कोई प्रशन है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।